नमस्कार दोस्तों, दोस्तों, पीसिस अकैडमी में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ और दोस्तों हम लोगों के GS4 पेपर का टॉपिक चल रहे थे, लेक्चर और आज हम लोग एक नया लेक्चर देखेंगे, नया टॉपिक है सासन विवस्ता में सुचिता यानि प्रॉबिटी को जो टॉपिक है, सासन में सुचिता तो उसको आज हम लोग देखेंगे और प्रॉबिटी क्या होती है, उसको आज हम लोग समझेंगे तो प्रॉबिटी सब से पहले चीज यही है कि एक lattice अप्ध है कि जैसे सुद्रणता से नैतिक सिद्धान्तों का पालन करने वाला मतलब बहुत ही द्रणता के साथ में जो नैतिक सिद्धान्त हैं उनका पालन करने वाला जो भी बैक्ति पालन करता है तो उसके अंदर प्रॉबर्टी पाई जाती है ठीक है? ऐसी, ऐसा कोई भी बैक्ति जो अपने मूल्यों, जो उसके नैतिक कर्तब्बे हैं, नैतिक से धांत हैं, उनके अनुसार चलने वाले बैक्ति जो होता है, वह इसके अंतरगत आता है अब प्रॉबर्टी, प्रॉबर्टी एक बहुत बड़ा शब्द है और इसके अंदर बहुत सारी चीजों का समावेस होता है प्रॉबिटी के अंतरगत कौन-कौन सी चीज आती है कि जिसे इमांदारी भी आती है सत्य निश्था भी आती है नियाई निश्था भी आती है पारदर्शिता भी आती है सच रित्रता भी आती है ये सारी चीजें सच्चाई, इमांदारी ये सारी चीजे जो हैं वो इसके अंतरगत समलित होती है और प्रविटी का अर्थ बस इतना ही समझे है बिलकुल सिंपल सब्दों में कि जो चीज अची है नयतिक रूप से और सैद्धान्तिक रूप से दोनों प्रकार से घै मैं तो इसको हम लोग प्रविटी बोलते हैं आब तो सासन में जो probability है वो किस तरीके से होती है, ठीक है, सासन में probability क्यों आवशक है, और सासन में probability होती क्या है, इसकी क्यों जरूरत है, तो इन सारी चीजों को हम लोग देखेंगे, कि जिसे जो सासन में probability है, ठीक है, सासन में probability जो है, वो सरकारी कारियों में, जैसे जो भी प्रक्रिया होती है, जो भी कारे किये जाते हैं सासन में, ठीक है, तो सासन में जो भी कारे किये जाते हैं, जो भी प्रक्रिया होती है, वह नियाए पूर्ण और निष्ठा के साथ में ह जाए वहां पे जो प्रक्रिया है वो बिल्कुल पारदर्शी हो और जो भी व्यक्ति वहां कारे कर रहे हैं वो हर तरीके से इमानदारी से अपने कारों को निस्पादित करें और क्या है कि सासन में प्रविटी के अगला पॉइंट है कि बिधि के समक्ष समानता के सिद्धानत का पालन जो कानून के समक्ष जैसे जो कानून के अनुसार चीजें बताई गई हैं जीचे बोली गई हैं उसके अनुसार समानता का सिद्धानत समानता का सिद्धानत का तो पार्टी में जैसे एक हजार लोग हैं, तो अब एक हजार लोगों के साथ में हमारा जो बेवखार होगा, उस सभी के साथ में कानूनी रूप से जो भी हमारे कानून के अनुसार सही है, हम उसको करेंगे. और सभी बेक्तियों को समान रूप से देखेंगे, ठीक है, और ये सासन में प्रवर्विटी का अर्थ एक ये भी होता है, कि जिसे एक सामाजी कपैच्छा है, कि सासन में जो लोग नेता या मंतरी जो लोग ही बैठे हैं, वो अच्छा ही करेंगे, ठीक है। इसकी जो सासन में प्रोविटी है वो इसलिए भी महत्वपूर मानी जाती है कि निर्णा के लिए यह मांदंडों का निर्धार करती है कि इतने मांदंड के अनुसार आपको कारी करने हैं जैसे इमांदारी, सत्यनिष्ठा इतनी बहुत सारी चीजे हैं तो यह सारी चीजों को पालन करते हुए अपने कारियों को करना है आपको ठीक है और अगर यह सारी चीजों के अनुसार अगर कारी होगा वेक्ति इमांदार, सत्यनिष्ठा के साथ में न्यायनिष्ठा के साथ में समानता के साथ में अगर पारदर्शिता के साथ में अपने उत्तरदायतों को निभाएगा तो होगा क्या एक भ्रष्टाचार मुक्त उन सक्षम सासन की स्थिती को प्राप्द करेगा ठीक है और क्या है कि जैसे जवाब देही को भी वह सुनिश्चित कर सक होगी ठीक है जैसे जो सासन में बैकत आए हैं उनमें हर बैकती जवाब दे है जो भी उसने कारे किये हैं वो जनता को बताएगा कि किस तरीके से कारे किये जाते हैं और जो भी मैंने कारे किये हैं ये देखिए मैंने गलत नहीं किया है जो भी आंकड़े हैं जो भी निरणा लिये गए हैं वो सही तरीके से कारे ह जवाब दे ही होगी अपने कारियों के प्रतिवाश जवाब दे होगा और क्या है पारदर्शिता भी आएगी अगर भ्रच्टाचार मुक्त और सक्षम सासन है तो उसमें पारदर्शिता होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और अनुक्रिया शेलता भी बहुत जरूरी है औ अब जैसे हम लोगों ने बताया कि rules and regulation बना दिये ठीक है लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है कि जो हमने मांदन बनाए हैं या निरधारित किये हैं वो नैतिकता को सुनिश्चित करते हैं ऐसा नहीं होता नैतिकता को तभी सुनिश्चित होगी जब वो बैक्ति या संस्थान या नैतिकता का समावेश करें तब हम नैतिकता को सुनिश्चित कर सकते हैं लेकिन मांदन जो होते हैं मांदन ये निरधारित नहीं करते है और क्या है कि जैसे सासन में probability का अर्थिय भी है कि सरकार की नीतियों का क्रियान वे नेतिकता के उम मानननों के साथ में होना चाहिए कि जैसे किसी organization के कुछ rules and regulation है और उन आचरण से धान्तों के अनुसार और नेतिकता के साथ में अगर करना है तो वहाँ पर जो सरकारी नीतिया है उस संगठन की नीतिया है या उस राजी की नीतिया है इस्थानी सासन की नीतिया है जो भी नीतिया है वो अच्छी तरीके से कार अगर करना चाहती है तो उनको नैतिकता यवा मानन्ड दोनों के साथ में, दोनों चीजों के साथ में लेकर चलना होगा और क्या है कि एक उत्तम सासन की स्थापना होगी, अगर सासन में प्रोबटी होगी ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या है सासन में प्रोविटी का महत तो क्या होता है तो महत तो का अर्थ है यह कि सासन में अगर प्रोविटी है तो यह हम निर्धारिद कर सकते हैं कि सासन अच्छा है या बुरा है प्रोविटी के अंतर कर बहुत सारी चीज़ें आती है बहुत सारी चीजों को शमावेश के जाता है जैसे सत्यनिष्ठा हो गया, इमानदारी हो गई तो ये सारी चीजें क्या बताती हैं कि जो सासन के दोरा कारी किये गए हैं वो अच्छे हैं या बुरे हैं और क्या है कि राज की बैदिता को भी स्थापित करती है तो भाई सीधी सी बात है कि जो शाशन या सत्ता पार्टी जो भी होगी वो उसके कारियों को ही प्रतविम्बित करती है कि अगर कारे अच्छे होंगे तो अच्छी सरकार है अगर कारे अच्छे नहीं होंगे तो वो अच्छी सरकार नहीं है तो राजी की वैद्धता को भी स्थापित करती है प्रोविटी और क्या है कि राजी के संस्थानों में भरोसा भी दिल आती है अब सोच के देखिए कि जिसे हमारा CBI है या भारत का चुनाव आयोग है ठीक है उच्छतम नियाले है और राजी निर्वाचन आयोग है बहुत सा सारी संस्थाएं जो हैं किंदरी सतरक्तायोग है तो यह जितनी बी संस्थाएं और प्रोविटी उन संस्थानों में पाई जाएगी तो उनके कार्य भी बहुत अच्छी तरीके से हुए होंगे और जब कार अच्छे भी होता है तो अब सिधी जी बात है विवेक पूर्ण नैतिक परणाम प्राप्त होते हैं अगर सासन में प्रोवटी है तो प्रोवटी अगर है सासन में तो जो भी चीजें आएंगे वो नैतिक पूर्ण आएंगी और जो रेजल्ट मिलेंगे वो हमें बिल्कुल नैतिक पू एक प्राइब नज़ानाओं को दूर करती है यह सबसे बड़ी बाती है प्रॉबर्टी अगर सासन प्रशाशन या चीज सी वेक्ति में या संस्थान में भी है तो वह क्या है व्रस्टाचार को दूर करती है ठीक है अ्योग जोर करती है और क्या है कि प्रक्रिया में लाती है ठीक है कि आप किसी भी पार्टी को लेके या किसी भी व्यक्ति को लेके किसी संस्थान के प्रती आपने क्या किया है आप निस्पक्षिता से कारी किया है अगर स्वतंत्र दिश्ट्रिकॉर्ण के कारी करते हैं और निस्पक्षिता के साथ में कारी करते हैं ठीक है तो सासन में प्रवबिटी तब ही होगी जब निस्पक्षिता हम स्वतनत द्रिष्ट्रिकोन आते हैं सासन में प्रवबिटी का महत तो ये भी है ये निस्पक्षिता को लाता है और स्वतनत द्रिष्ट्रिकोन बेक्ति संस्थान को प्रदान करता है लोगों को प्रदान करता है एक देखने का नजरिया बताता है यहां किस तरीके से निस्पक्षिता और सुतंत दिश्टिकोर अगर लाना है तो हमें सासन में प्रवर्टी को लाना होगा सबसे पहले उदारान के लिए देख सकते हैं कि जिसे एक नया दीश है पुलिस, लोक निर्मार विभाग, स्वास्त, सिच्छा, आदि सेवा प्रदातों द्यारा सकती का दुरुपयोग रोकती है वाई सीदी जी बात है जितने भी संस्थाएं हैं बैक्ती हैं जो भी हैं तो यह बैक्ती क्या करेंगे अगर इन बैक्तियों के द्वारा साशन में या प्रशाशन में प्रवटी आएगी तो प्रवटी के साथ में अगर काम किया जाएगा तो जितना भी चीजें हैं वो सक्तियों का दुरुपयोग नहीं हो पाएगा सक्तियों का दुरुपयोग से रोकती है ठीक हैं और क्या है कि कुशल और प्रभावी शाषन पुढाले है तो भी शाषन में प्रभावी बहुत ज़्यादा महत्पूर होती है ठीक है कि अगर कुशल और प्रभावी शाषन करना है तो उसके लिए प्रभावी बहुत ज़्यादा जरूरी है और क्या है कि कानूनों का प्रभावी और निस्पक्ष करना है तो उनका सासन में प्रभाविटी का महत और भी ज़्यादा बढ़ जाता है कानून अगर प्रभावी रूप से अगर उनको सुचारू रूप से निस्पक्ष रूप से क्रियानुइद करना है वो तब ही उपाएंगे जब सासन में प्रवविटी होगी उन संस्थानों के अंदर प्रवविटी होगी अब प्रवविटी के सिध्धान्त देख लेते हैं कि प्रवविटी के सिध्धान्त कौन-कौन से है तो अब हम लोग प्रवविटी के सिध्धान्तों को देखेंगे प्रवविटी के सिध्धान्त कौन-कौन से है निस्वार्थता का अर्थ यही होता है लोग सेवक जो भी सि प्रादिकार दिये गए हैं तो उनका प्रयोग अपने मित्रों या अपने घरवालों को नहीं देना है जो लाभारती है उसी तक पहुँचना चाहिए दूसरा क्या है सत्यनिष्ठा का अर्थ बस इतना ही है सिंपल सब्दों में समझे कि दबाव रहित कारे करना बाहरी या आ के अनुसार कारे ना करना तो यह क्या है सत्यनिष्ठा इंटर्गिटली कि हमें जो कारे करना है वो हम अपने जो भी हमें अधिकार दिये गए हैं उसके अनुसार जो भी नेतिक रोप से सही है और अपने अधिकारों के अनुसार जो भी कानूनी रोप से सही है हम उसको आग कोई बड़ा नेता हो या कोई बहुत बड़ा अधिकारी हो सची हो हम किसी के भी दबाओं में नहीं आकर काम करेंगे हम अपने अनुसार जो भी नेते करोब से सही है हम उसको कार करेंगे चलिए आगे देखते हैं कौन सा है जवाब देही जवाब देही का अर्थवस इतना ही होता है कि जो भी आपने कारे किये हैं उनके प्रति आप जवाब दे हैं अच्छा के लिए है आप जवाब दे हैं और गलत कारे के लिए भी आप जवाब दे हैं तो पद से जुड़ी जाच पर आगे आना जैसे किसी भी एक सिल सेवक के उपर अगर कोई आरोप लगता है कि आपने इस पर्योजना में इतने इतने रुपए की घूस ली तो आपको क्या है जवाब दे ही देनी होगी नहीं ये देखिए ये पूरे कागजात हैं और इनके अनुसार देखिए मैंने कोई ब्रिष्टाचार नहीं किया है और जो भी कारे मैंने किये हैं ये रहे डाकुमेंट और इनके अनुसार देखिए मैं कहीं से भी गलत नहीं हूँ आप चाहें तो बिल्कुल निस्पक शुरूप से आप मेरी जाज भी करवा सकते हैं मैं बिल्कुल राजी हूँ क्योंकि जब मैंने गलत कारी किया ही नहीं तो मैं बिल्कुल भी डरूँगा नहीं ठीक है तो जवाब दे ही का अर्थ यही है जो भी आपने कारी किये हैं उसके प्रति अपने आपको आगे लाना ठीक है अगला पॉइंट कौन सा है पारदर्शिता पारदर्शिता का अर्थ यही है ट्रांस्परेसी तो राष्टी सुरच्छा को छोड़ का सभी कुछ सारुजनिक जानकारी देना कुछ जानकारियां ऐसी होती हैं जैसे जो राश्ची सुरच्छा से जुड़ी होती है तो उनको उस सारजनिक जानकारी जो राश्ची सुरच्छा से जुड़ी जानकारी होती है उसको नहीं देना बाकी कोई भी जानकारी है मैं आपको देने के लिए तयार हूँ सब ही हित धारत कों का भरोसा एम बिस्वास अगर पारदर्शिता से बेक्ति काम करता है कोई संस्थान काम करता है या कोई SDM-DM काम करता है तो है क्या सब ही हित धारत जिनके भी हित जुड़े हैं उस योजना परियोजना जिस चीज से भी तो उनका भरोसा बना रहेगा और एक नया विश्वास भी बनेगा, अगला क्या है, खुलापन, निर्णयों पर जवाब दे ही, कोई भी चीज आपको बतानी है, आप बिल्कुल दिलफेक से बताइए, मुफट होके बताइए, कि हाँ, ये चीज मैंने निर्णय लिया, इसमें मैंने कोई ऐसी बात नहीं करी, ये देखिए, ये मेरा जवाब है, लिखित रूप से, अपने निर्णयों पर जानकारी सभी को देना, जो भी आप निर्णय लेते हैं, उनकी जानकारी बिल्कुल तुरित जानकारी सभी को देना, जो भी वेक्तियाप से पूशता है, तो ये क्या कहलाता है, खुलापन, इ इमांदारी का मतलब यही है कि जो सारजनिक हित उनको पूरा किया जाना चाहिए ठीक है और अगर नीजी हित में कोई भी कारे किये हैं आपने तो आप इमांदारी से उन चीजों को बताईए ठीक है और सारजनिक हित की अगर कोई बाधा आती है या सारजनिक हित में कोई समस् पैदा होती है तो उसको भी इमानदारी से पूरा करना ठीक है गोपनीता गोपनीता का अर्थ क्या होता है कि सरकार की गोपनी सुचनाओं को सुरच्छित रखने का वचन देना ठीक है और प्रशाशनिक न्याय स्थापित करना इसका अर्थ यही होता है कि सरकार की जितनी भी सूचनाएं हैं जैसे जू चीजें आपको बताई गई हैं बड़े अधिकारियों के द्वारा संस्थानों के द्वारा कि इनको आपको नहीं बताना है तो उन चीजों को आप लोगों को नहीं बताना है और एक प्रशाशनिक ज्याय आप अपने संस्थान के प्रति, अपने सरकार के प्रति भी आपको इमानदार रहना है प्लस जनता के हितों को भी संरचित करना है, सुरचित रखना है तो इन चीजों को भी ध्यान रखना है ठीक है, अब अगला पॉइंट क्या है हितों के टकराव का प्रवंधन हितों के टकराव का मतलब यह है कि कोई निर्ना ले रहे है उसमें आपका कोई दोस्त आ गया या कोई जो आपसे सुपिरियर ओफिसर्स है तो उन से समंधित कोई आ गया तो वहाँ पर एक जनता का एक सामान इंसान तो वहाँ पर आपको क्या करना है निस्पक शोकर एक उचित निर्ने लेना है ठीक है और क्या है कि जो जनता है जनता को आपको सरोपरी रखना है जनता से उपर कोई भी नहीं है और नवा पॉइंट क्या है नेत्रत नेत्रत का अर्थिय ही होता है कि लोक सिवक जो होते है वो प्रचार एवं समर्थन करते हैं ठीक है खुद भी अनुकरण करते हैं जैसे होता ना कि एक नेत्रत करता जैसे जिले का डियम होता है तो वो अच्छी चीजों से सीखता भी है ठीक है और खुद भी उन चीजों को अपने अंदर अनुकरण करता है ठीक है अनुकरण करता ह और चीजों से सीखता है और जो लेक लोक सेवा है जो सिविल सेवा है उसमें ये चीजें नित्रत बहुती ज़्जादा महत्वूर्ण होता है जो नेड़ना लिए जाते हैं उनमें नहतिक्ता का होना बहुती ज़्यादा जरूरी है अगर नित्रत अच्छा नहीं है तो आपक से ही देखेंगे दो तीन वीडियो में इसको कम्प्लेट कर लेंगे ठीक है और दोस्तों जी एस और डिफेंस ऑप्शनल का गुरूप भी चल ला है तो उसको भी आप लोग जोइन कर सकते हैं यह मेरा वाट्सप नमबर है इस पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं या तो आप डि में FDP कर दो को मेंगे ऋलिए बाएंगे कर सकते हैं इस toν Change